Parliament में विपक्षी सांसदों द्वारा हंगामा काटा जा रहा है और कल राज्यसभा के 19 सांसदों को निलंबित कर दिया है। बात करते हैं केंद्रीय मंत्री SP Singh Baghel जी से। सर, किस तरीके से देखते हैं, पहले लोकसभा में सांसदों को निलंबित किया गया, कल 19 सांसद राज्यसभा में, हंगामा बराबर चल रहा है।
जब अनुशासनहीनता की पराकाष्ठा हो जाती है, कोई रास्ता नहीं बचता है। लोकसभा और राज्यसभा, लोकसभा और राज्यसभा के संचालन की जो नियमावली है उसके अनुसार चलती है। माननीय स्पीकर हैं और उपसभापति हैं, वो भी नियम और कानून और परंपराओं से बंधे हुए होते हैं। विपक्ष के सांसदों को अगर अपनी कोई बात कहनी है तो बेहतर होता है कि उस विषय पर अपने प्रश्न डालें और चर्चा में भाग लें। चर्चा का नियम है कि हर राजनीतिक दल को उसकी संख्या के बल के आधार पर उनको समय मिलता है, तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से अपने तथ्यों को राज्यसभा और लोकसभा में कह सकते हैं, जो देश की सबसे बड़ी पंचायत है और मीडिया के द्वारा कवरेज है, तो पूरे देश और दुनिया उनके की बात को सुन सकता है और जनता रेफरी का काम करती है कि पक्ष का पक्ष सही है या विपक्ष का पक्ष सही है, उसके अनुसार वो निर्णय लेती है, अपना मन बनाती है। तख्ती दिखाना, राज्यसभा लोकसभा की बेल में जाना, गांधी जी की मूर्ति पर बैठ कर अनशन करना, इसमें कवरेज भी कम होती है। केवल इतना आता है कि उन्होंने इस विषय को लेकर के धरना दिया, विरोध प्रदर्शन किया, लेकिन अगर परिचर्चा में भाग लेंगे तो बहुत बेहतर तरीके से अपने विषय को लोकसभा और राज्यसभा में रख सकते हैं। तो जो 19 राज्यसभा के सांसदों का निलंबन हुआ है वो नियमावली के अनुसार, जब उपसभापति देख रहे हैं कि 18 तारीख से चलने वाली राज्यसभा और लोकसभा जब बिल्कुल चल नहीं पा रही है, जिस पे देश की जनता के टैक्स के पैसा है, प्रति सेकंड पता नहीं कितने हज़ार लाख रुपए का खर्च आता है, तो और भेजे भी जाते हैं लोकसभा राज्यसभा में, ऊधम करने के लिए नहीं भेजे जाते हैं, इसलिए भेजे जाते हैं कि हमारी बात को बहुत अच्छे तरीके से सदन में रखें।
सर, कल उपसभापति बार बार टोकते रहे, नियम का हवाला देते रहे, लेकिन उसके बाद भी लेकर सर संजय सिंह सामने आए, उस किस तरीके से, मतलब ये चीज़ें ठीक हैं क्या?
जैसे मैंने पहले ही कहा ना कि पॉलिटिकल लोग role model of the society होते हैं। कई बार मैं देखता हूँ कि अक्सर मुझे स्कूलों में मॉक Parliament में जाना पड़ता है, तो यही वो सीखेंगे कि बहस में भाग ना लेंगे बल्कि सीधे बेल में कूद जाएं। तो कई ऐसे देश में सांसद हैं जो कभी बेल में नहीं गए हैं, वो अपनी बात को नियम और कानून के अनुसार अपनी बात को रखते हैं। ऐसा ही इन 19 लोगों को रखना चाहिए।
एक आखिरी सवाल सर, ईडी का नोटिस जो सोनिया गांधी जी को आया है, उस तरीके से अगर दिल्ली में देखा जाए, कांग्रेस कार्यकर्ता जो हैं लगातार दिल्ली पर हंगामा किए हुए हैं, रोडों पे आप देख ही रहे हैं।
पुरानी परंपरा है, उन्नीस सौ पचहत्तर में श्रीमती इंदिरा गांधी के रायबरेली के चुनाव को राजनारायण जी और अन्य लोगों ने इलाहाबाद उच्च न्यायालय में रिट की थी, जिसमें उनके इलेक्शन को बोगस माना गया और छः साल के लिए उनको चुनाव लड़ने से वंचित किया गया। ये एक दुनिया के एक बड़े उच्च न्यायालय, इलाहाबाद उच्च न्यायालय का निर्णय था और उस समय के कांग्रेस के लोगों ने यहीं इंडिया गेट पर और पूरे दिल्ली में धरना रैली प्रदर्शन किया था। और इसके बाद चूँकि उच्च न्यायालय के आदेश को मानना ही पड़ेगा, लास्ट में उसकी परिणति, उस अनुशासनहीनता की परिणति आपातकाल को लगा के हुई और सारे विपक्ष को जेल में भेजा और उसके परिणाम उनको भुगतने पड़े। जेल में ही जनता पार्टी बनी और जिसने पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने का काम किया। मैं भी कानून राज्य मंत्री के रूप में श्री अखिलेश यादव की सरकार के समय जो लगाए गए झूठे मुकदमे हैं, उनकी तारीखें करने जाता हूँ और निचली अदालत में जाता हूँ। तो आप भी ने कभी वहाँ बैठ नहीं ली, लेकिन ईडी अगर किसी को सम्मन करता है और वो कोई खासदार व्यक्ति है या बड़ा व्यक्ति है तो इस देश के हज़ारों चैनल उसको कवर करती हैं। ये एक सामान्य घटना है, इसको आप असामान्य घटना बता रहे हैं। ईडी लगभग रोज़ किसी न किसी ब्यूरोक्रेट्स को या उद्योगपति को या पॉलिटिशियन को सम्मन करती है। हमारे देश का कानून है कि पहले सम्मन किया जाता है और सम्मन करने का मतलब है ईडी ने उनको एक चांस बर्डन ऑफ प्रूफ के लिए दिया है कि वो अपनी बात को बताएँ कि उनके ऊपर लगाए गए आरोप गलत हैं और उसके लिए जो भी तथ्यात्मक या डॉक्यूमेंट्री एविडेंस वो दे सकती हैं उनको देना चाहिए। तो उस पर हंगामा नहीं बरतना चाहिए। सम्मन पे कोई नहीं आएगा तो बेलेबल वारंट आता है, बेलेबल पे नहीं आता है तो नॉन बेलेबल आता है, नॉन बेलेबल पे नहीं आता है तो प्रॉपर्टी अटैच होती है। ये देश संविधान और कानून से चलेगा, किसी बड़े व्यक्ति पूजक देश से नहीं चलेगा। तो हम लोग भी तो तारीख करते हैं तो कोई बात ही नहीं होती है, लेकिन उनको सम्मान आता है तो कांग्रेस शासित राज्यों के मुख्यमंत्री उस दिन दिल्ली मूव करते हैं। तो देश संविधान और कानून के ऊपर कोई भी नहीं है। तो आप देखिएगा ना कि एक दिन इस देश की एक बड़ी पैसे वाली महिला जिस दिन सोनिया जी ईडी जा रही थी, उसी दिन इस देश की एक गरीब आदिवासी महिला राष्ट्रपति भवन की तरफ जा रही थी। तो ये हमारी डेमोक्रेसी की खूबसूरती है कि कोई कोई ऊपर नहीं है, ईडी भी बुला सकता है और कोई सामान्य व्यक्ति देश का राष्ट्रपति भी बन सकता है।
बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। कैमरा पर्सन चंदन के साथ दिल्ली से हृदय यादव, न्यूज़ पॉइंट।